नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Agricoss farmer पर। आज हम मूंगफली की आधुनिक तकनीक के बारे में जानेंगे, जिसका प्रयोग करके आप अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो शुरू करने से पहले जो किसान दोस्त पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाना। तो शुरू करते हैं मिट्टी के चयन से। इस फसल के लिए मिट्टी अच्छी होगी, light to medium. Light to medium मिट्टी अगर होगी तो ये फसल फसल अच्छी पैदावार देगी। अगर heavy मिट्टी होगी तो फसल अच्छी पैदावार नहीं देती। और उसके साथ हमारी फसल मिट्टी में अच्छी ड्रेनेज होनी चाहिए, अच्छी जल निकास प्रणाली होनी चाहिए, उसमें पानी रुकना नहीं चाहिए और उस मिट्टी में organic मैटर और चूना इसका परसेंटेज अधिक होना चाहिए, तभी अच्छी पैदावार आ सकती है। उसके बाद बात की जाए मौसम के बारे में तो मौसम इसको उष्ण लगता है, गर्म लगता है, तो बुआई के वक्त इसको टेम्परेचर लगता है बारह से अठारह डिग्री सेल्सियस और ये फसल अधिकतम तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस तक सहन कर ले सकती है। अगर उससे ज़्यादा टेम्परेचर हुआ तो ये फसल अच्छी पैदावार नहीं देती। तो उसके बाद बात कर लेते हैं मिट्टी तैयार कैसे करेंगे, यानी ज़मीन कैसे तैयार करेंगे। तो ज़मीन तैयार करने के लिए जो पहले की खरीफ में लगाई हुई फसल है उसे निकाल के फेंक दीजिए। उसके बाद एक प्लोइंग, दो हैरोइंग देनी है, उससे अच्छी तरह से मिट्टी तैयार हो जाएंगी। उसके बाद जो है जो कूड़ा कचरा ये फसल के अवशेष रहते हैं उसको हमको जलाकर नष्ट करना होगा। उसके बाद हमें बेड तैयार करना है BBF system के अनुसार। पाँच फीट का बेड बनाना है हमें। उस पाँच फीट के बेड पे हमें phorate एक एकड़ के लिए सहा के जी इस हिसाब से डालना है। उससे क्या होगा कि हमारे मिट्टी में जो कोश अवस्था है, प्यूपल स्टेज है इंसेक्ट की, वो नष्ट हो जाती है। phorate के अलावा आप lindane भी ले सकते हैं, वो भी यही काम करेगा। तो उसके बाद हमें पानी देना है। पानी देने के बाद हमें इस पर herbicide का स्प्रे लेना है, जो कि प्री सोइंग herbicide होंगे। उसमें pendamethaline ले सकते हैं आप और ऑक्सीफ्लोरोपेन इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसका व्यापारिक नाम आप स्क्रीन पर देख लीजिएगा। BBF system यानी ब्रॉड बेड फुरो सिस्टम, इसी सिस्टम का इस्तेमाल करके आप अच्छी उपज ले सकते हैं। ये प्रयोग से सिद्ध हो चुका है। तो इस इस बेड को बनाने के लिए हमें पाँच फीट का बेड लेना है। उसकी ऊंचाई अधिकतम छः इंच रखनी है और इस बेड पर हमें चार लाइनें बोनी है और चार लाइन का अंतर तीस सेंटीमीटर दो लाइन में के रखना है और पौधों में की दूरी पंद्रह सेंटीमीटर रखना है। अगर हमारी वेराइटी स्प्रेडिंग टाइप की है तो 45 सेंटीमीटर दो लाइन के बीच की दूरी रखनी होगी। तो उसके बाद अगर आप BBF system अपना नहीं सकते तो ridge and furrow system भी आप अपना सकते हैं, लेकिन इस सिस्टम में हमें बेड पर के केवल दो लाइनें बिछानी होगी और उसमें की दूरी तीस सेंटीमीटर हमें रखनी होगी, यानी दोनों की बेड की जो साइज़ होगी वो साठ सेंटीमीटर होगी और दोनों कोनों पर हमें एक एक लाइन बिछा देनी होगी।
उसके बाद बात करते हैं कि कितना बीज लगता है एक एकड़ के लिए। तो एक एकड़ के लिए इसे पचास, चालीस से पचास के जी सीड लगता है। हेक्टर की बात की जाए तो एक से पच्चीस अधिकतम, कम कम से कम अस्सी किलो। इस रेंज में हम हेक्टरी, एक हेक्टर के लिए बीज का चयन करेंगे। उसके बाद बात करेंगे seed treatment के बारे में। seed treatment के लिए हमें एक केमिकल मेथड और एक बायोलॉजिकल मेथड, दो की मेथड से हमें seed treatment करनी होगी। तो उसके लिए केमिकल में हमें बाविस्टीन लेना होगा, जो कि कार्बेंडिजियम उसका कंटेंट है। उसके बाद कार्बेंडिजियम हमें तीन ग्राम एक के जी बीज के लिए शोधित करना होगा। उसके बाद हमें इसे आधा घंटा सुखाना होगा। उसके बाद आधे घंटे बाद हमें गुड़ में phosphorus solubilizing bacteria और राइजोबियम दोनों को 25 ग्राम 25-25 ग्राम गुड़ में मिलाकर इसे तैयार कर लीजिए और इस बीज पर हमें इसे छिड़काव करना है। उसके बाद इसके बीज प्रक्रिया करनी है। बीज प्रक्रिया करते वक्त ध्यान रखना होगा कि उसका ऊपर का जो छिलका है वो निकल ना पाए। इस तरह से आप बीज प्रक्रिया कीजिए। इस बीज प्रक्रिया को रात भर ऐसे ही रखने दो। रात भर रखने के बाद इसे सुबह का आप बुआई कर सकते हैं। तो बुआई का जो समय है पंद्रह जनवरी से पंद्रह फरवरी बेस्ट है। तो बुआई करने के लिए आप डिबलिंग मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो है वो चार से पाँच सेंटीमीटर गहराई तक हमें बोना है और एक जगह पे दो बीज हमें डालना है। और अब बात कर लेते हैं खाद के बारे में। खाद के बारे में बात करने से पहले हमें फार्म यार्ड मैन्योर या कि आपके पास जो भी कंपोस्ट होगा या फिर गोबर की खाद होगी, वो एक हेक्टर के लिए बारह टन हमें पर्याप्त है। और रासायनिक खाद के बारे में बात की जाए तो इसे नाइट्रोजन जो है कम लगता है, क्योंकि ये यह फसल जो है खुद नाइट्रोजन तैयार कर लेती है। शुरुआती समय में इसे हमें नाइट्रोजन देना पड़ता है। तो नाइट्रोजन का डोज जो होगा वो स्टैंडर्ड डोज पच्चीस चालीस पचास या पच्चीस पचास पचास ये स्टैंडर्ड डोज है। मिट्टी परीक्षण के आधार पर आप इसे देख लीजिएगा। अगर मिट्टी परीक्षण में दिया होगा कि आधा मात्रा डालिए तो इस मात्रा का आधा देना है। तो इस डोज को हमें बाज़ार में जो खाद मिलते हैं उसकी मात्रा से अगर पूरा करना है तो 21 के जी यूरिया लगेगा। सिंगल सुपर फॉस्फेट हमें एक से छब्बीस के जी लगेगा एक एकड़ के लिए। एम ओ पी का हिसाब पच्चीस के जी आएगा। अगर ये कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा हो गया तो दूसरा कॉम्बिनेशन आप ऐसा ले सकते हैं, एक बैग डीएपी ले सकते हैं, उसके बाद पच्चीस के जी पोटास लेगा, पोटास लगेगा हमें, इससे भी कॉम्बिनेशन बन जाएगा। उसके बाद ये भी कॉम्बिनेशन आपको अगर सूट नहीं होता तो दस छब्बीस छब्बीस, दस छब्बीस छब्बीस सत्तर के जी लेना है और सिंगल सुपर फॉस्फेट पच्चीस के जी लेना है। इस इस माध्यम से भी आप ये डोज पूरा कर सकते हैं। उसके बाद इसे माइक्रोन्यूट्रिएंट लगने ही लगने हैं। उसके लिए माइक्रोन्यूट्रिएंट में हमें Zinc sulphate, magnesium sulphate, borax यानी iron sulphate, zinc sulphate, magnesium sulphate, borax ये लगेंगे पाँच से दस के जी एक एकड़ के लिए। अगर आप ये दे नहीं सकते तो माइक्रोन्यूट्रिएंट की पाँच से दस किलो की बैग हमारे मार्केट में उपलब्ध है, आप मार्केट में जाकर वो भी डाल सकते हैं। और विशेष खाद इसमें ये लग जिप्सम नहीं क्या, जिप्सम इस फसल में विशेष खाद के रूप में उपयोग की जाती है। एक एकड़ के लिए 200 के जी जिप्सम हमें प्रयोग करना है। आधा आप फसल बुआई समय दे सकते हैं और आधा 40 से पचास दिन पर देना है। वीडीसाइड और herbicide की बात की जाए तो इसमें बुआई से पहले और बुआई से चार दिन बाद pendamethaline और ऑक्सीफ्लोरोफेन इस दवा का छिड़काव करना है। और बुआई से अगर हमारी फसल निकल चुकी है तो उससे 20 दिन तक हमें इमेजिथाइपर इस कंटेंट टेक्निकल का स्प्रे लेना है। इससे जो इस फसल में आने वाली खरपतवार है वो नियंत्रण हो जाएंगी। डिसीज़ की बात करें तो इसमें प्रमुख डिसीज़ है टिक्का डिसीज़। टिक्का डिसीज़ को कंट्रोल करने के लिए हमें शुरुआती समय से पंद्रह या बीस दिन की अंतराल से मैनकोजेब या मैनकोजेब का स्प्रे लेना है, जो व्यापारिक नाम एम पंचे चालीस या फिर यू पी एल का साफ जो आता है उसमें दो टेक्निकल है, उसमें मैनकोजेब है, उसका स्प्रे आप ले सकते हैं। बड नेक्रोसिस ये जो, जो वायरस है उसको कंट्रोल कर, कंट्रोल करने के लिए हमें फिप्रोनिल या फ्लोरिकामाइड ये दवा डालनी है। फ्लोरिकामाइड यानी उलाला, फिप्रोनिल यानी रिएजेंट, ये रस शोषक कीट जो कीट होते हैं उसको नियंत्रण कर लेंगे। अगर पान खाने वाली और पान को रोल करने वाली कीट है तो आप फ्लूबेंडामाइड ले सकते हैं, क्लोरेंटोनिलिप्रोल ले सकते हैं या डाइक्लोरोवस ले सकते हैं। अगर बात की जाए स्पेशल ट्रीटमेंट के बारे में, हमें अगर ब्रांचेस बढ़ानी है तो ब्रांचेस बढ़ाने के लिए साइटोकाइनिन जो प्लांट का हार्मोन आता है वो हमें प्रयोग करना है। इससे आपकी ब्रांचेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। और फूल संख्या बढ़ाने के लिए हमें अमाइनो एसिड लेना है और उसके साथ लेना है नाइट्रोबेंजीन। अगर आप नाइट्रोबेंजीन का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो ह्यूमिक एसिड, जिबरेलिक एसिड और अमाइनो एसिड, ये तीन कंटेंट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और फूल आते समय हमें बोरॉन का भी इस्तेमाल करना है जि जिससे हमें पॉलिनेशन अच्छी होगी। तो तो अच्छी पैदावार लेने के लिए जब मूंगफली तैयार हो रही होती है तब हमें अमाइनो एसिड और उस पर ह्यूमिक एसिड के साथ माइक्रोन्यूट्रिएंट ग्रेड दो का आता है, उसमें iron, copper, zinc, boron, magnesium, manganese ये सारे घटक होते हैं।
तो इसका आखिरी मूंगफली तैयार होते समय स्प्रे लेना है। उस समय अगर आप फंजीसाइड और इंसेक्टिसाइड का स्प्रे ले सकते हैं। तो मूंगफली जो फसल है वो खुद की नाइट्रोजन खुद तैयार करती है, उसके लिए राइजोबियम जो जीवाणु है वो लगता है। उसके वजह से हमें phosphorus solubilizing bacteria और राइजोबियम, अगर आपके खेत में बुरी फंगस है तो उसके साथ आप ट्राइकोडर्मा ले सकते हैं। इसका घोल बनाकर तैयार कर लीजिए वेस्ट डिकम्पोजर के जैसा, और इसे हम फसल में पानी के साथ लगा दीजिए। इससे अपनी मिट्टी जो है वो उपजाऊ बढ़ेगी, बनेगी और जो नाइट्रोजन बनाने की क्षमता है वो अच्छी होगी और कोई भी फंगस हमारी फसल को नहीं लगेगा। तो किसान भाइयों, बस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगने पर लाइक कीजिएगा, अच्छी अगर नहीं लगे तो डिसलाइक कीजिएगा। अगर आपकी कोई समस्या होगी तो कमेंट कीजिएगा। तो कोई जो बात छूट गई होगी वो हम डिस्क्रिप्शन में लिख के दे देंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले।